अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको potato tacos बनाना सिखाऊंगी बहुत ही आसान तरीके से। उसके लिए हमने वन टीस्पून नमक लिया है, टू टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। और मैंने जो है दो कप मैदा लिया है। अब हम नमक और ऑयल जो है वो मैदे के अंदर शामिल कर देंगे। अब हम जो है इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि जो ऑयल है वो मैदे के अंदर अच्छी तरह मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसकी एक डो तैयार कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके। डो जो है ना ज़्यादा सख्त रखनी है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखनी है, बिल्कुल दरमियानी रखनी है। आप लोग जिस तरीके से घर में आटा गूंथते हैं बिल्कुल वैसे ही जो है आपको डो एक तैयार करनी है। एकदम से आप बहुत सारा पानी मत डाल दीजिएगा वरना आपकी जो डो है वो नरम हो जाएगी। अब हम जो है हाफ़ टी स्पून ऑयल लगा के इसको दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे। तब तक जो है हम लोग tacos की फिलिंग तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे तीन बड़े आलू लिए हैं, उसको मैश कर लिया है। तीन हरी मिर्चें ली हैं, उसको भी चॉप कर लिया है। आधा कप मैंने हरा धनिया लिया है, वन टेबल स्पून नमक लिया है, वन टेबल स्पून चाट मसाला लिया है, वन टीस्पून कुटी हुई मिर्च ली है, हाफ़ टी स्पून हल्दी का लिया है, वन टेबल स्पून भुना कुटा ज़ीरा लिया है और हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का लिया है। और यहाँ मैंने तीन बड़े साइज़ की जो है प्याज ली हैं, उसको चॉप कर लिया है। अब सबसे पहले जो है हम लोग एक पैन लेंगे, उसको गर्म कर लेंगे। उसके अंदर दो से तीन टेबल स्पून हम जो है ऑयल डालेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसके अंदर हम प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को जो है हम लोग बिल्कुल फ्राई नहीं करेंगे, हल्की नरम कर लेंगे। जब लाइट पिंक कलर आ जाए तो इसका मतलब हमारी प्याज जो है अब वो बिल्कुल तैयार है। ये देखिए माशाल्लाह से प्याज जो है नरम होने लग गई है। अब अब हम इसके अंदर जो है वो हरी मिर्चें डाल देंगे। उसके बाद जो है तमाम मसाले जो मैंने आपको बताए थे वो सब इसके अंदर डाल देंगे। अभी हम जो है वो हरा धनिया नहीं डालेंगे, वो एंड में डालेंगे। तमाम मसाले जो है वो अब इसके अंदर डल चुके हैं। अब हम जो है इन सबको मिक्स कर लेंगे। इसको भी हमें दो से तीन मिनट तक के लिए कुक करना है ताकि मसालों का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। दो से तीन मिनट हो गए हैं। हमने प्याज वाला जो मसाला तैयार करा था वो हम आलू के अंदर डाल देंगे और हरा धनिया भी डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को भी आपस में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और मसाले को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब जो है हमने दस मिनट के लिए जो डो को रेस्ट दिया था अब उसको भी देख लेंगे। अच्छी तरह एक दफ़ा मुक्कियाँ लगाने के बाद इसका जो है हम एक पेड़ा तैयार कर लेंगे। उसके बाद जो है हम थोड़ा सा मैदा डस्ट करके अब हम इसको बेल लेंगे। एक बड़ी सी रोटी की तरह हमें बेलना है, ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। उसके बाद एक राउंड शेप का मैंने बाउल लिया है, उससे हम इसकी गोल शेप की कटिंग कर लेंगे। उसके बाद हम जो है एक पैन को गरम कर लेंगे और विदाउट ऑयल हम जो है इसको थोड़ा सा सेक लेंगे।
जैसे ही गोल्डन कलर आना शुरू हो जाए वैसे ही हम दूसरी तरफ से भी इसको सेक लेंगे। इसी तरह से मैं तमाम रैप्स तैयार कर लूँगी। बहुत ही हल्की आंच में आपको इसको सेकना है। अब उसके बाद जो है हमारी रैप तैयार होने के बाद हम थोड़ी सी केचप जो है इसके बीच में लगाएंगे। मैंने जो है यहाँ पे थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करके भी रखा हुआ है, आपकी मर्ज़ी है आप चीज़ डालें या ना डालें, ये ऑप्शनल है, बिल्कुल ऑप्शनल है। आप चीज़ नहीं भी डालेंगे तो टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद हम थोड़ा सा आलू इस तरीके से जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ बिल्कुल वैसे ही लगा लेंगे। फिर दोबारा से जो है हम थोड़ी सी चीज़ जो है आलू के ऊपर लगा लेंगे और अब हम इसको जो है वो बंद कर देंगे। बिल्कुल ऐसे ही बंद करना है जिस तरह मैंने आपको बताया है। इसी तरह से जो है मैं तमाम tacos जो है वो अब तैयार करके रख लूँगी। जैसे कि मैंने आलू के tacos तैयार करे हैं वैसे ही आप चिकन के tacos भी बना सकते हैं, लेकिन आलू के ही इतने मज़े के बनते हैं कि चिकन की कोई ज़रूरत ही नहीं। आप लोग एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। देख लीजिए मैंने जो है तमाम tacos में इसी तरीके से मसाला लगा के रख दिया है। अब हम लोग जो है इन सब tacos को फ्राई करेंगे बिल्कुल हल्की आंच पे। उसके लिए मैंने पैन को गरम कर लिया है, उसमें टू टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है, बहुत ही कम ऑयल डालना है। उसके बाद हम लोग जो है वो tacos को इस तरीके से रख देंगे। इसी तरह हम दूसरा भी रख देंगे और दो मिनट बाद हम चेक करेंगे कि अगर ये सिक गया है तो हम इसको पलट देंगे। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा तो आप लोग समझिएगा कि अब ये हमारे tacos तैयार हैं। ये देखिए अब हम tacos को जो है वो इस तरीके से खड़ा कर लेंगे ताकि जो नीचे से कच्चा है वो भी पक जाए। तीन मिनट तक जो है ये फ्राई हो जाता है। ये देखिए हमारा कलर आ गया है। अब हम लोग इन सबको निकाल लेंगे। हमारे तमाम tacos जो है वो अब तैयार हैं। ये देखिए माशाल्लाह से कितने क्रिस्पी बने हैं। आप इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करें और अगर मेरे चैनल जिसने subscribe नहीं करा है वो भी मेरे चैनल subscribe कर लीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।